नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पे पेनी स्टॉक के बारे में, जिसकी प्राइस है दस रुपये के नीचे और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे दो रुपये से लेके यहाँ पे स्टॉक चला गया है लगभग यहाँ पे साढ़े आठ रुपये के आसपास। और छः महीने के रिटर्न चेक कर सकते हैं, लगभग साढ़े चार सौ परसेंट के ज़ोरदार रिटर्न दे इस कंपनी ने। तो कंपनी का नाम है Unitech Ltd. तो यहाँ पे यूनिटेक के लिए बहुत बड़े बड़े पॉजिटिव खबर आ रहे हैं। तो इस वीडियो में यहाँ पे अलग अलग टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाले नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है, इसका जो सर्किट का लिमिट है, जैसे कि अभी सिर्फ पाँच परसेंट भाग रहा है, एक कब चेंज हो सकता है, रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है, पूरे डिटेल में देख ले। तो आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक स्टॉक में कोई भी मूवमेंट नहीं थी। पिछले तीन से चार साल तक स्टॉक एक ही रेंज में घूम रहा था, एक रुपये से लेकर दो रुपये के आसपास। लेकिन जैसे ही यहाँ पे 2023 के बाद गवर्नमेंट की तरफ से अच्छे अच्छे न्यूज़ आ रहे हैं, स्टॉक लगातार यहाँ पे भाग रहा है। यहाँ पे आने वाले समय में स्टॉक में बहुत बड़ी तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। तो जैसे कि आप लोगों को पता रहेगा, यूनिटेक एक ज़माने में मार्केट का लीडर था यहाँ पे रियल एस्टेट सेक्टर में, लेकिन इसमें बहुत बड़ा स्कैम हुआ था। स्कैम क्या होता वो भी देखेंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता रहेगा, इस वीडियो में हम कवर करने वाले सर्किट लिमिट कब चेंज हो सकता है और नेक्स्ट टारगेट क्या है। तो जैसे कि इस कंपनी में क्या स्कैम हुआ था, जो कंपनी के ओनर है, प्रमोटर है, जैसे कि संजय चंद्रा, अजय चंद्रा, जो भी चंद्रा फैमिली है, इन्होंने क्या किया था, होम बायर से बहुत सारा पैसा लिया था और यहाँ पे खुद के नाम पर यहाँ पे डाइवर्ट किया था। तो यहाँ पे इनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा है और दो, दोनों भी जो यहाँ पे प्रमोटर है अभी जेल में। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों से इन्होंने पैसा लिया था, जैसे कि लगभग सोलह हज़ार यहाँ पे लोग हैं जिन्होंने खुद के घर यहाँ पे बाई करने के लिए यहाँ पे यूनिटेक में पैसा लगाया था। लेकिन यहाँ पे पिछले दस से बारह साल तक उनका जो पैसा रिफंड हुआ नहीं, क्योंकि यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग के चक्कर में इन्होंने बहुत सारा पैसा यहाँ पे इनको दिया था। तो जैसे कि लगभग सेवेंटी फोर प्रोजेक्ट है, लेकिन दो हज़ार तेईस में क्या हो चुका है, यहाँ पे गवर्नमेंट ने यहाँ पे supreme Court में गवर्नमेंट को बोला था कि जो भी यहाँ लोग मैनेजमेंट चला रहे, जल्दी से जल्दी जो भी घर है यहाँ पे इनको मिलने चाहिए। तो यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से एक कोशिश की जा रही है कि जो भी होम बायर्स है इनको जल्दी से जल्दी यहाँ पे घर मिलने चाहिए। इसके से अलग-अलग प्रोजेक्ट के ऊपर यहाँ पे काम चल रहा है। तो आने वाले समय में अगर प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाते हैं तो कंपनी को बड़ा फायदा हो सकता है और स्टॉक यहाँ पे लगातार भाग सकता है। तो यहाँ पे सर्किट लिमिट कब चेंज होगा, क्योंकि आपने देखा रहेगा अभी जो सर्किट है max to max five percent stock भाग सकता है एक दिन में। स्टॉक एक तो अपर सर्किट में भागेगा या फिर लोअर सर्किट में गिर सकता है, क्योंकि इसको रिस्ट्रिक्शन है। उसके पीछे का रीज़न है, आप लोग चेक कर सकते हैं बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ग्रुप सेटलमेंट टाइप जो बोला गया है यहाँ पे यूनिटेक का है जेड टी प्लस वन। तो जब भी कोई स्टॉक Z category में आता है, एक रिस्की कैटेगरी में मानी जाते हैं, तो बड़े लोग इस स्टॉक में यहाँ पे अवॉइड करते हैं। और एक रीज़न रहता है जैसे कि कंपनी जो क्या करते हैं क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पे प्रेजेंट नहीं करते। आपने देखा रहेगा पिछले दो से तीन साल से quarter one, quarter two, quarter three, quarter four के रिजल्ट पेंडिंग थे, लेकिन जैसे ही नया मैनेजमेंट आ चुका है इन्होंने यहाँ पे डिक्लेयर किए। इसकी वजह से मैं भी आने वाले समय में जो भी कैटेगरी है इसको चेंज किया जा सकता है और यहाँ पे वापस से बड़ी तेजी आ सकती है। तो आपने देखा रहेगा ये यहाँ पे दूसरा एक स्टॉक है, आपने सुजलॉन का नाम देखा रहेगा, टी टी प्लस वन है। तो स्टॉक में थोड़ी बहुत मूवमेंट होती है, कभी दस परसेंट भागता है, कभी बीस परसेंट भागता है, लेकिन यूनिटेक वैसा भागता नहीं, सिर्फ max to max five percent भागता है। और एक कैटेगरी है जैसे कि ए कैटेगरी में, ए कैटेगरी में आता कौन है, जो जो बड़ी कंपनी है, जैसे कि आपने देखा रहेगा टी सी एस है, इन्फोसिस है, विप्रो है, ऐसे जो बड़ी कंपनियाँ मार्केट में ये ए कैटेगरी में आती है, क्योंकि क्योंकि इनके ऊपर कोई भी यहाँ पे केस नहीं है या फिर कोई भी कस्टमर की तरफ से कोई भी कंप्लेंट नहीं, तो ऐसे कंपनी को हमेशा ए कैटेगरी में डाला जाता है। उसके बाद उसके नीचे वाली कैटेगरी रहती है यहाँ पे टी कैटेगरी, और एक लास्ट में कैटेगरी आती है वो रहती है Z category. अभी जो कंपनी है Z category में, इसकी वजह से इसके कुछ लिमिटेशन है, स्टॉक ज़्यादा भाग नहीं सकता। लेकिन जिस दिन यहाँ पे सब कुछ अच्छा होगा तो कंपनी Z category से टी में जा सकते हैं, अगर सब कुछ अच्छा होता है वापस से टी से ए में शिफ्ट हो सकते हैं। जिस दिन कंपनी टी या फिर ए में शिफ्ट हो जाएगी, एक बहुत बड़ी तेजी आ सकती है, स्टॉक भाग सकता है और आने वाले समय में जो टारगेट है यहाँ पे कम से कम तीस रुपये का हो सकता है। ये तो गया अच्छे अच्छे पॉइंट, लेकिन रिस्क है, रिस्क ये है कि इसका उल्टा होता है। फॉर द एग्जाम्पल, यहाँ पे जो भी नया मैनेजमेंट है गवर्नमेंट का, यहाँ पे अच्छा काम करता नहीं, होम बायर्स को उनके घर जल्दी मिलते नहीं, तो वापस से जिस तेज़ी से स्टॉक भागा है उस तेज़ी से गिरने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो रिस्क और रिवॉर्ड सेम रहता है पेनी स्टॉक में, जैसे कि भागते समय यहाँ पे लगातार अपर सर्किट लगेंगे, लेकिन गिरते समय लोअर सर्किट लगने के चांसेस भी उतने ही रहते हैं। तो यहाँ पे रिस्क और रिवॉर्ड ज़्यादा है, तो रिवॉर्ड के चक्कर में ज़्यादा अमाउंट नहीं लगाना चाहिए। सीखने के लिए मैक्स टू मैक्स पाँच सौ हज़ार रुपये लगा के चल सकते हैं, लेकिन दस हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख, दो लाख नहीं लगाना चाहिए। एक बार लोअर सर्किट स्टार्ट हो जाएगा तो आप लोग टॉप लेवल पे अटक सकते हैं और आपका पूरा पैसा यहाँ पे अटक सकता है कुछ सालों के लिए। ये तो था आज की वीडियो यहाँ पे यूनिटेक कंपनी के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।